हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? तो फिर से आप लोग का मेरे वीडियो पर स्वागत है। तो इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एयरटेल के तरफ से यहाँ पे अपने सारे recharge plan का प्राइस को बढ़ा दिया गया है और इधर वी के तरफ से भी उन्होंने भी अनाउंसमेंट कर चुके हैं कि उनके भी जो जितने भी recharge plan है उनके भी प्राइस बढ़ा चुके हैं। बस बचा अभी जियो, जियो भी हो सकता है कुछ दिनों में ही अपना प्राइस को इंक्रीज़ कर दे जितना भी उनका recharge plan है। तो क्यों हो रहा है ऐसा, उसके बारे में ही आज डिटेल्स में कुछ बात करेंगे। क्यों इस टाइप से एक के बाद एक अपना recharge plan बढ़ाया जा रहा है। कुछ दिन पहले ही आप लोग को याद होगा, थोड़ा दिन पहले ही ऑलरेडी एक बार recharge plan बढ़ चुका है। आगे भी क्या ऐसा recharge plan बढ़ेगा, सबके बारे में डिटेल्स में बात करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा, अभी तक अगर आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर से कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू कर लेते हैं। चलिए बात कर लेते हैं क्यों एक एक करके अपने recharge plan को यहाँ पे बढ़ाया जा रहा है। इसे समझने के लिए हमें जाना पड़ेगा कुछ साल पीछे और उसके हिसाब से हमें समझना पड़ेगा। तो देखिए, जो मैं बताऊं, जब जियो लॉन्च हुआ था 2016 में और उससे पहले 2015 तक जब हम एक जी बी डाटा लेने जाते थे तो हमें शायद लगभग वो 200 से 250 रुपये तक पड़ता था। और आज का टाइम ऐसा आ गया कि हमें 10 रुपये में एक जी बी डाटा मिल जाता है। उसके बाद जब 2016 आया, ये मैं 2015 की बात कर रहा हूँ, और उसके बाद जब 2016 आया तब आया जियो और उन्होंने आके ही धमाल मचा दिया। तो फोर जी लेके आ गए और फोर जी के साथ ही सबको फ्री दे दिए भाई, फ्री दे दिए, जिसके कारण सारे ही जो भी टेलीकॉम कंपनियां थे उन लोगों पे बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ा। आप लोग को पता है बहुत सारे कंपनियां बंद भी हो गए। जैसे मैं अगर आप लोग को एक नाम बताऊं तो वो शायद एयरसेल बोल के एक company था, जहाँ आप लोग शायद जानते होंगे, सिम बहुत ही अच्छा उनका भी प्लान हुआ करता था, बट उन्होंने अपना company को पूरा बंद कर दिया। इस कारण से हुआ कि जितने भी अदर्स टेलीकॉम company के यूज़र्स थे सारे जियो में ट्रांसफ़र हो गए। और ये जियो का एक मार्केटिंग प्लान था, जैसे आप लोगों को सभी को पता होगा। तो इस कारण से हुआ क्या, जितने भी टेलीकॉम कंपनियां थे सब लोग ने ही अपना जो recharge plan था उसका प्राइस कम कर दिया और कम करते करते इतना तक ले आया कि वो लोग जियो को कंपटीशन दे सके। जब तक उन्होंने तो लगभग छः महीना तक फ्री दिया था, उसके बाद सारे कंपनियां जो भी थे एयरटेल, आइडिया, वोडाफोन, उन लोगों ने सबने जाके ट्राई से रिक्वेस्ट किया। ट्राई के बारे में आप लोग जानते होंगे, ट्राई एक गवर्नमेंट अथॉरिटी है जो आप लोग का टेलीकॉम सेक्टर को कंट्रोल करता है। तो जितने भी अदर्स कंपनियां थे उन लोगों सबने रिक्वेस्ट किया, जैसा कि आप लोग को बताया था मैं कि जियो फ्री दे रहा था उस समय, तो कुछ दिन तक वो फ्री दे रहा था, इससे बहुत सारे यूज़र उन पर ट्रांसफ़र हो गए और आगे भी फ्री देने वाला था, पर एयरटेल, आइडिया, वोडाफोन सब लोग ने जाके ट्राई से रिक्वेस्ट किया कि ऐसा मत करने बोलिए क्योंकि सारे लोग का इससे नुकसान हो रहा है। तो ट्राई ने भी क्या किया कि जियो को बताया कि नहीं, आप और ज़्यादा फ्री नहीं दे सकते। उसके बाद आप लोग को पता है उनका कुछ प्लान लॉन्च हुआ जो बहुत ही चीप प्राइस में था और वही प्लान लेके कुछ महीने तक चला था। और उसको ही देखा देखी जितने भी टेलीकॉम कंपनियां थे उनको भी मार्केट में रहना था, तो उन्होंने भी अपना प्राइस सबका कम कर लिया था। और कुछ साल से मैं बताऊं तो कुछ साल से यहाँ पे बहुत ही कम मार्जिन के साथ यहाँ पे जो भी कंपनियां हैं वो रन कर रही है। और कुछ महीने पहले की बात है, जैसे कि आप लोग पता होगा कि हमारे गवर्नमेंट अथॉरिटी के तरफ से एयरटेल, वोडाफोन और आइडिया को लगभग 3050 करोड़ तक को सबको पेनल्टी दिया गया है। उन लोगों को इतना प्राइस मतलब गवर्नमेंट को देना है, उन लोगों को पेनल्टी दिया गया था, वो रीज़न आप लोग को शायद पता होगा। तो उस कारण से आप लोग समझ सकते हैं कि कंपनियां कितने घाटा में चल रही है। जियो ने बहुत ही चीप प्राइस में जो प्लान रन कर रहा था उसके ही देख देख के अदर्स टेलीकॉम कंपनियां भी उसी प्राइस में चल रही थी, तो इससे कुछ खासा लाभ नहीं हो पा रहा था दूसरे company को। उसी के कारण आप लोग को पता होगा आइडिया और वोडाफोन जो थे दो अलग अलग कंपनियाँ थे, वो अपनी एक ही company में मर्ज कर गया है जिसका नाम वी रखा है उन्होंने। और एयरटेल आइडिया की तरफ से हमेशा न्यूज़ निकल के आता है जो तीन हज़ार पचास करोड़ का उन लोगों पर पेनल्टी लगा है, उन्हें चुका नहीं पा रहे हैं वो, और चुकाने के लिए उनके पास उस टाइप का लाभ भी नहीं हो रहा है। एवरेज एक इनकम जो पर पर्सन यूज़र से होना चाहिए वो बहुत ही ज़्यादा कम मार्जिन से हो रहा है, जिससे वो लोग सर्वाइव नहीं कर पा रहे एक तरह से बोल सकते हैं। तो तो इस हिसाब से वो लोग धीरे धीरे करके प्राइस बढ़ा रहे हैं। एयरटेल के तरफ से भी आप लोग को बीच बीच में ये न्यूज़ सुनने में मिलता होगा कि एयरटेल जो अभी आप लोग को प्राइस दिया जा रहा है, जो रेंज में आप लोग को प्लान दिया जा रहा है, उससे बहुत ही कम मार्जिन निकल के आ पाता है, जिस कारण से कोई भी टेलीकॉम company खुश नहीं है। और जैसा कि आप लोग को पता है अपकमिंग डेज जो फाइव जी का आने वाला है उसके लिए भी जो कंपनियां हैं उन लोगों को मार्जिन चाहिए, अच्छा खासा मार्जिन पर पर्सन यूज़र अगर वो लोग नहीं लेंगे तो किस हिसाब से वो लोग अपना फाइव जी को लॉन्च करेंगे। ये सब बातें मैं नहीं कह रहा, ये सब company ही कह रहे और देखने को भी आप लोग को मिल रहा है किस हिसाब से यहाँ पे प्राइस को धीरे धीरे करके बढ़ाया जा रहा है। तो ऑफकोर्स ऐसा भी हो सकता है कि इन फ्यूचर और भी ज़्यादा प्राइस बढ़ा दे, बट ये भी डिपेंड करता है मार्केट पे। अगर जियो अपना प्राइस को कम ही रखता है और अदर्स company अगर बढ़ाती जाती है तो किस तरफ से मार्केट चलेगा आप लोग समझ ही पा रहे हैं। सारे लोग जियो में ही ट्रांसफ़र हो जाएंगे तो इससे अदर्स company का तो लॉस ही है। तो उसी हिसाब से अगर जियो प्राइस कम रखता है तो अदर्स company को भी प्राइस कम रख के ही चलना पड़ेगा। बट ये कितने दिन तक चलेगा पता नहीं, एक टाइम तो ऐसा होने वाला है कि प्राइस को बढ़ा बढ़ा के ये लोग अच्छे खासे रेंज पे लेके चले जाएंगे और उसके बाद सारे टेलीकॉम कंपनियां भी उसी प्राइस पे चलेगा। तो बस यही एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन था जो आप लोग को देना था। वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर से बताएगा, और अगर वीडियो अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टाटा बाय बाय।